चीन को दुनिया अब कई नामों से जानने लगी है कोई उसे फादर आफ कोरोना तो कोई भू माफिया बुलाता है इसकी वज़ा भी है क्योंकि चीन ने अपने हर पड़ोसी देश की जमीन पर नज़र डाली है लेकिन जब से हमारे प्यारे भारत के वीर जवानों ने चीन को गलवान से लेकर पैंगांग तक खरेड दिया तब से दुनिया के कई दूसरे देश भी भारत के नकसे गदम पर चलने लगे है इन ही में से एक देश है फिलिपीन्स जिसने अब चीन के खिलाब सक्त रुक अक्तियार कर लिया है क्योंकि चीन ने साउट चाइना सी के ठीटू दूइब के पास आवे तरीके से मौजूद्गी बढ़ाने शुरू कर दी है और यही वज़ा है कि चीन को फिलिपीन्स ने कहा है कि वो जल से जल इस दूइब के पास से अपने जहाज और मचली पकड़ने की नाव हटा ले क्योंकि ये दूइब उसका है और यहाँ पर उसका ही कपजा होगा लेकिन इसमें एक बड़ा ट्विस्ट है वो ये है कि हर बार की तरह इस बार भी चीन ने अपनी संप्रभुता का दावा करते हुए कहा कि वो इस छेतर की रक्षा करेगा मतलब साफ है कि चीन अब फिलिपीन्स के इस दूइब को भी कबजा करना चाहता है चलिए अब आपको बताते हैं इस दूइब को लेकर कब से तनाव की इस्तिती बनी है और क्या फिलिपीन्स ने इसको लेकर चीन से बात की है या फिर नहीं दरसल रणीतिक रूप से महतपूर की इस छेतर में दोनों देसों के बीच इसको लेकर करीब एक महिने से अधिक समय से तनाव है और फिलिपीन्स में विदेश विभाग ने कहा है कि उसने चीन की लंबे समय तक उपस्तिती और मशली मारने की नावों की अवैद गत्विदियों के खिलाब रजनईक विरोध दर्च कराया है उसने कहा है कि चीन को दीप के पास से अपने जहाज वापस बुला लेना चाहिए जो फिलिपीन्स का आंतरिक हिस्सा है वैसे अभी कुछ दिनों पहले ही फिलिपीन्स ने साउच चाइना सी में कुछ दीपों के नज़दीक सैन अभ्यास किया था इसकी वज़ा है कि चीन बार-बार उसके द्वीपेपुर अपना अधिकार जताता रहा है और इसी को लेकर फिलिपीन्स ने अपने कोश्ट कार्ड यानि PCG, Bureau of Fisheries और इससे जुड़े संगटनों के लिए यहां आठ जहाज तैनात कर दिये थे फिलिपीन्स ने ये सैन अभ्यास बाजोडी मासिन लोक और पैग आसादीब के करीब किया था जिसके बाद घुमाफिया चीन बौकला गया और उसने इस पर कड़ी नाज की जाहिर की थी खैर साउट चाइनस सी में चीन हर पड़ोसी देशों के साथ सिर्फ टकराव ही कर रहा है सी जिंपिंग की वज़े से तनाव बढ़ता ही जा रहा है वियतनाम से लेकर ताइवान तक सभी चीन की विस्तारवाद नेती से परसान है वही चीन की हरकतों के विरोध में फिलिपीन्स ने फ्रंट खोल दिया है चीन की अपनी चालबाजी की वज़े से दुनिया का समिकरण बदल गया है दुस्मनों की संख्या इतनी ज्यादा हो गई कि चीन चारों खाने चित्त हो जाएगा दक्षिर चीन सागर में ही उसका कुरू टूटेगा ब्योरो रिपोर्ट भारत तर